हेलो स्टूडेंट्स, तो आज हम करेंगे Exercise 10.3 का Question number 4। तो Question number 4 क्या कहता है? The area of rectangular garden 50 metre long is 300 square metre. एक रेक्टेंगुलर गार्डन है, हम यहाँ पे बना लेते हैं ऐसे रफ फिगर। ये हमारा रेक्टेंगुलर गार्डन है और यहाँ पे कह रहा है कि 50 मीटर लॉन्ग है, यानी कि लेंथ इसकी दे रखी है 50 मीटर और इसका Area जो है वो 300 स्क्वायर मीटर, यानी इसके अंदर की जो ज़मीन होती है ना, ये हमारा Area है। तो क्या है ये दे रखा 300 स्क्वायर मीटर। अब कहता है कि find the width of the garden, यानी कि हमें ये वाली जो विड्थ है ना, इसको फाइंड आउट करना है। अब यहाँ पे हम ऐसे सोच सकते हैं कि जैसे हमें यहाँ पे Area दे रखा है ना, तो यहाँ पे Area का तो इस्तेमाल होगा, तो हम पहले Area वाले फार्मूले के बारे में सोचेंगे। तो रेक्टेंगल का Area का फार्मूला क्या होता है? लेंथ इंटू ब्रेथ, यानी ये वाली लेंथ और इंटू ब्रेथ। Area हमें दे रखा है, लेंथ हमें दे रखा है, तो तीन चीजें दे रख, दो चीजें दे रखी हैं, तीसरी चीज हम फाइंड आउट कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखो आंसर इसका क्या हो जाएगा, पहले हम यहाँ पे लिखेंगे Area of rectangular गार्डन, ये हमें क्या दे रखा है 300 स्क्वायर मीटर, और हमें क्या दे रखा है length of rectangular garden, length कितने दे रखी है 50 मीटर। अब यहाँ पे देखो Area, रेक्टेंगल का Area इज इक्वल्स टू क्या होता है लेंथ इंटू ब्रेथ। यहाँ पे Area हमें दे रखा है तो Area को यहाँ पे लिख लेंगे 300 स्क्वायर मीटर, लेंथ हमें दे रखी है इसको यहाँ लिख लेंगे 50 मीटर इंटू ब्रेथ बी। तो अब हमें बी को फाइंड आउट करना है, तो पहले तो हम इसको क्या करेंगे ऐसे लिख लेंगे 50 metre into B is equals to 300 square metre, यानी हमने इसको इधर लिख लिया, इसको इधर लिख लिया। अब यहाँ पे b इज इक्वल्स टू क्या आ जाएगा 300 स्क्वायर मीटर अपॉन 50 मीटर। अब यहाँ पे स्क्वायर मीटर का मतलब क्या होता है मीटर इंटू मीटर, और नीचे एक मीटर दे रखा है तो एक मीटर से एक मीटर कैंसिल आउट हो जाएगा, ऊपर हमारा सिर्फ मीटर आएगा, यानी जो आंसर आएगा वो मीटर में आएगा। यहाँ पे हम इसको कैंसिल नहीं करते हैं, लेकिन ये चीज़ सोच के चलते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे अगर हम एक जीरो एक जीरो कैंसिल आउट करेंगे और यहाँ पे 5 का टेबल पढ़ेंगे तो फाइव सिक्स जा थर्टीन, तो यहाँ पे फाइव सिक्स जा थर्टी आ जाएगा। तो इसका मतलब इसकी ब्रेथ क्या हो जाएगी b is equals to 6 metre, यही हमारी इसकी ब्रेथ हो जाएगी। क्वेश्चन समाप्त। नेक्स्ट लेक्चर में करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चंस। आज के लिए बस इतना ही।